मैं तब तक खाना नहीं खाऊंगी, जब तक दिल्ली के इन 28 लाख लोगों को पानी नहीं बचाता है। लेकिन जब किसी भी रस्ते से हर्याना सरकार पानी देने को तयार नहीं हुई तो मेरे पास अंशन पे बैठने के अलावा कोई रस्ता नहीं था। हर्याना सिर्फ 513 MgD पानी भीज रहा है। यानि 100 MgD पानी, 100 million gallon प्रती दिन पानी कम भीज रहा है। आज मेरे अंशन का दूसरा दिन है। जैसा कि आप जानते हैं, दिल्ली में बहुत पानी की कमी है। इतनी भीशन गर्मी में जब दिल्ली वालों को जादा पानी चाहिए था, यहाँ पे पानी की कमी हो गई है। दिल्ली के पास अपना पानी नहीं है। दिल्ली में जो सारा पानी आता है, वो पडोसी राज्यों से आता है। दिल्ली में कुल 1,005 mgd पानी आता है जो दिल्ली की घरों में जाता है इसमें से 613 mgd पानी हर्याना से आता है लेकिन पिछले कई हफतों से लगातार हर्याना सिर्फ 513 mgd पानी भेज रहा है यानि 100 mgd पानी, 100 million gallon प्रती दिन पानी कम भेज रहा है एक mgd यानि 1 million gallon पानी 28,500 लोगों को पानी देता है यानि अगर हर्याना 100 million gallon पानी कम दे रहा है तो 28,00,000,000 से जादा दिल्ली वालों को पानी नहीं देगा 28,00,000,000 दिल्ली वाले बूंद बूंद पानी के लिए तरस रहे मैंने हर संभव रस्ता अपना के देख लिया लेकिन जब किसी भी रस्ते से हर्याना सरकार पानी देने को तयार नहीं हुई तो मेरे पास अंशन पे बैठने के अलावा कोई रस्ता नहीं देख दिल्ली वाले इतने कश्ट में हैं, इतने परिशान हैं एक-एक बूंद पानी के लिए तरस रहे है इसलिए मैं कल से अंशन पर बैठी हूँ मैंने आज सुबह फिर से दिल्ली जल बोर्ट से सारे आंकड़े मंगवाय लेकिन आज भी पानी की कमी बनी हुई है कल पूरे दिन भर में 110 M.G.D. पानी हर्याना से कम आया है मैं इस अंशन पर तब तक बैठी रहूँगी जब तक हर्याना सरकार दिल्ली के लोगों को पानी नहीं देती है मैं तब तक खाना नहीं खाऊंगी जब तक दिल्ली के इन 28 लाख लोगों को पानी नहीं मिल जाता जब तक दिल्ली के 28 लाख लोगों को हर्याना से पानी नहीं मिलता तब तक ये अंशन जारी रहे